हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप लोग। फ्रेंड्स आप लोग देख ही रहे होंगे कि मेरी आंखें काफ़ी सूजी हुई हैं क्योंकि आज मैं अर्ली मॉर्निंग उठ गया हूं और घर से छः बजे निकल गया हूं। और पहाड़ों पे क्या है, अभी ठंड स्टार्ट हो गई है, सुबह काफ़ी फॉग रहता है। उसके बाद मैंने घर से आठ दस किलोमीटर की राइड की, बीच में मैंने पेट्रोल पंप से पेट्रोल भरवाया, उसके बाद अभी यहाँ पर पहुँच गया हूँ आप लोगों के सामने बातें करने के लिए। और आज हम बात करने वाले हैं, जैसे आप लोगों ने टाइटल में देखा कि आफ्टर First Service बाइक कैसी चल रही है, क्या एक्सपीरियंस है मेरा, वो आपसे शेयर करने वाला हूँ। इवन मैं अभी चलाने वाला हूँ आपके सामने ही, क्योंकि गाइस जो सर्विस सेंटर है वो मेरे घर से सिर्फ एक किलोमीटर की दूरी पर है। तो फ्रेंड्स आफ्टर सर्विस मैंने इसको अभी ज़्यादा राइड नहीं किया है, क्योंकि जो कल मैंने आपको वीडियो में बताया था, जिसमें मैंने बताया था कि Meteor मैंने क्यों पिक की, उसी टाइम पे ये रिव्यू करने के बाद जब मैं घर लौटा तो फोर नाइन्टी फाइव के अराउंड में ये हो गई थी। तो मैं शोरूम ले गया, मैंने पूछा कि इसकी सर्विसिंग करा लूँ, उन्होंने कहा अभी ज़रूरत नहीं है, आप चाहें तो मतलब फाइव फिफ्टी पे भी करा सकते हैं, फाइव फोर्टी, फाइव सिक्सटी, क्योंकि फाइव हंड्रेड पे इसकी करवानी होती है। तो मैंने कहा नहीं, मुझे उसके बाद क्योंकि एक हंड्रेड किलोमीटर्स या, या उससे ऊपर की एक राइड करनी है, जो कि पहाड़ों से मैं नीचे जाने वाला हूँ। तो मैंने सोचा कि फिर छः सौ या छः सौ के ऊपर ये हो जाएगी, और मैंने सोचा कि अभी करवा लेते हैं। तो उसने कहा हाँ कोई इशू नहीं है, आप चाहें तो फोर नाइन्टी फाइव किलोमीटर पर ये भी करवा सकते हैं। तो मैंने बस गाड़ी वहाँ पे दे दी, उन्होंने सर्विसिंग स्टार्ट की इसकी। उसके बाद मैंने घर पे पार्क कर दी। अभी सुबह मैं लेकर आया हूँ और आप लोगों के सामने ही इसको चलाएंगे और देखेंगे कि कैसी ये गाड़ी चलने वाली है। और जो मैं सुबह चला कर आया हूँ, आप लोग कहेंगे कि दस किलोमीटर तो चला कर आ गया है, तो मैं बस सेकंड गियर में इसको लेकर आया हूँ और बहुत स्लो स्पीड में, कोई मैंने थ्रॉटल नहीं दिया है। तो अब मैं इसको चेक करने वाला हूँ कि थ्रॉटल देकर गियर चेंज करके स्पीड लो स्लो, मतलब हाई स्पीड में या कैसे भी ये कैसा रिएक्ट करती है, कैसा चलने वाली है, तो उसको आज हम लोग देखेंगे। गाइस गाइस का तो पीछे गाय आ गई। फ्रेंड्स मैं बता देता हूँ कि fifteen hundred fifteen hundred something मेरा First Service का चार्ज लगा है। और मैं मतलब एग्जैक्ट मुझे याद नहीं है, तीन चीज़ें थी वहाँ पर, वो मैं स्क्रीन पे यहाँ पर पेस्ट कर दूँगा। एक कुछ जो चेन का ल्यूब्रिकेंट, ये सब चीज़ें होती हैं, एक सर्विस किट थी जिसमें तीन चार चीज़ें थी, और एक चीज़ और थी, वो मैं यहाँ पर लगा दूँगा स्क्रीन पे, आप लोग देख सकते हैं। और थोड़ा सा आप लोगों को दिखा देता हूँ उन्होंने क्या क्या चेंज किया। मतलब पूरी गाड़ी खोली है, गाड़ी खोल कर टैंक अलग साइड में रखा है, अंदर से उन्होंने जितनी भी वायरिंग वगैरह होती है सारे इलेक्ट्रॉनिक्स चेक किए हैं प्रॉपरली, और इसके साइड पैनल्स खोले हैं। तो ये भी आप लोगों को दिखा देता हूँ कि ये जो साइड पैनल्स हैं एक्चुअली इनके अंदर होता क्या है। <laughs> जैसे कि आप लोग देख रहे हैं, ये वाला इधर वाला तो इसके अंदर होता है आ, क्या बोला था उन्होंने, एयर फिल्टर, ठीक है, जो मैंने अभी दिखाता हूँ वीडियो में। और इधर वाला जो है वो इजीली आपकी कीज़, जो ये की दे रखी है बाइक की, उससे ही खुल जाता है ये वाला, this one. तो ये तो खुल जाता है, ये मैंने ऑलरेडी खोला हुआ था पहले, और लेकिन उधर साइड का मैंने कभी नहीं खोला था, तो सर्विस सेंटर पे ही जाके देखा जिसमें एयर फिल्टर है और बाकी ज़्यादा कुछ नहीं होता है और हल्का फुल्का रहता है, ज़्यादा कुछ नहीं है मतलब इसके अंदर, ठीक है। तो उन्होंने खोला सारी, यहाँ से चेक की, सीट्स इसकी उठाई, वो उन्होंने चेक किया, उसके नीचे वायरिंग चेक की है, इसके अंदर पता नहीं क्या क्या किया, वो अभी दिखाता हूँ वीडियो में।
अच्छा, टैंक उतरेगा। इतना कुछ होता है कि मैंने सोचा नहीं था।
पक्के बाइक ही है।
नहीं नहीं, उनका अपना होगा ये।
इससे क्या चीज़ हो रहा है बताओ तो सही।
ये टैपेड क्लियरेंस चेक हो टैपेड क्लियरेंस चेक हो रहा है।
हाँ, तो इसकी मेरे ख्याल से मतलब नए की ज़रूरत क्यों पड़ती है?
नए ओरिंग की ज़रूरत पड़ती है पूरा एक बार जो जो रबर चीज़ यूज़ हो गई ना तो दोबारा काम नहीं कर पाती है सही तरीके से।
अच्छा, क्या चीज़?
सेंसर है टोटल बॉडी,
अच्छा, सेंसर। अच्छा अच्छा
टोटल बॉडी होती है। हाँ, पेट्रोल की सप्लाई डायरेक्ट होती है इसमें।
अच्छा, ये क्या चीज़ निकाला आपने?
ये एयर फिल्टर है।
एयर फिल्टर, ठीक ठीक है।
तो फ्रेंड्स ये रही आफ्टर First Service अपनी Meteor, एकदम हर जगह से ये वॉश हो चुकी है। तो गाइस मुझे लगा था कि First Service में बहुत कम चीज़ें रहती होंगी, लेकिन अच्छा खासा उन्होंने इस पर काम किया है। और ठीक है यार, गाड़ी ढाई लाख की ली है तो अगर पंद्रह सौ रुपये लगते हैं तो मेरे ख्याल से कोई बुरा नहीं है, करवा लेनी चाहिए, क्योंकि अब देखते हैं गाड़ी की परफॉर्मेंस कैसी रहती है और फिर हम सोच रहे हैं कोई लॉन्ग राइड इस पर प्लान की जाएगी। तो चलिए अब सीधे राइड पे चलते हैं। फर्स्ट टाइम मैं राइड करते हुए इसमें माइक को अटैच किया हुआ हूँ, तो पता नहीं विंड ब्लास्ट ज़्यादा आएगा या कम आएगा। इंटरनल माइक ने कम कैप्चर किया था या एक्सटर्नल माइक कितना कैप्चर करता है, we will see. और ये रहा मेरा सेटअप, दिख रहा है या नहीं I don't know. कभी कभी ये ग्लव्स क्या है ना, राइट वाला सही से यार रेस देते टाइम इसमें फील नहीं हो रहा है, तो कभी ज़्यादा रेस हो जाती है। शुरू में कुछ टाइम रहेगा इन ग्लव्स के साथ में, रॉयल एनफील्ड के ही ग्लव्स है, फिर मे भी सब सेट हो जाए। तो गाइस करते हैं जर्नी स्टार्ट, और अभी हम लोग अप हिल जाएंगे, सारे गियर्स डालेंगे तो समझ में आएगा कि गाड़ी कैसा रिएक्ट करती है, कैसा चलने वाली, कैसा परफॉर्मेंस देती है। So let's start. Army वाले भाई साहब लोगों को जाने देते हैं। काफ़ी चढ़ाई चढ़ने वाला हूँ गाइस मैं अब। So this is the first gear, now second gear. यहाँ पे गाय हैं तो इनका ध्यान देना पड़ता है क्योंकि मोड़ है, सामने से भी कोई गाड़ी आ सकती है। तो चलो अब राइड करते हैं स्टार्ट।
वाह वाह, ये थर्ड गियर अभी डाला है मैंने। मॉर्निंग में सिर्फ सेकंड गियर में आया था, वो भी काफ़ी स्लो स्पीड में, और वो जो था प्लेन था, डाउन हिल था, अभी अप हिल है। Guys great performance. I don't know कि माइक में कितना, एक बार स्लो डाउन कर लेता हूँ। I don't know guys कि माइक में कितना ये साउंड कैसे कैप्चर करने वाला है। अगर बहुत बुरा साउंड होगा तो मैं वॉइस ओवर कर लूँगा बाद में, लेकिन फ़िलहाल ये है कि मज़ा बहुत आ रहा है। थर्ड गियर में आराम से चढ़ रही है। ये देखिए अपने पहाड़ों पे हर जगह आर्मी एरिया, डिफेंस एरिया आपको दिखने को मिल जाएगा। यार बहुत स्मूथ हो गई है मक्खन। ऑलरेडी ये तो मक्खन की तरह चलती थी, लेकिन लवली यार। देखता हूँ, वैसे मैं यहाँ पे सेकंड गियर डालता था, काफ़ी चढ़ाई है। अरे थर्ड गियर में खिंच गई आराम से यार, बहुत स्मूथ हो गई है गाइस। इवन मुझे ऐसा लगने लगा है कि जो टर्न्स है उसमें भी मतलब बहुत बढ़िया ढंग से टर्न हो रही है। पहले क्या था ना गाइस, जब मैं ऐसा अपहिल राइड करता था तो हल्का सा मुझे स्ट्रेस फील होता था इंजन के अंदर में, जो कि अभी एकदम से गायब हो गया है। जो कहते हैं ना हल्की सी आपकी बाइक भारी फील होती है जब आप इतना अपहिल चढ़ते हैं, लेकिन आफ्टर First Service यार गायब, छूमंतर भाई। सामने देखो फॉग अभी भी है इधर। वाह, जो ये टर्न्स आए ना गाइस, क्या परफॉर्मेंस थी यार बाइक की। तो मॉर्निंग में अपने फॉग लैंप्स ऑन करके आया था, जो कि एक काफ़ी अच्छा फीचर है Meteor के अंदर। ये रहा, इस स्विच को इधर करेंगे तो आगे के दो, पीछे के दो, चारों आपके इंडिकेटर्स ऑन हो जाने हैं, ब्लिंक करते रहेंगे वो। तो फॉग में उससे काफ़ी मदद मिलती है। फॉग में क्या है, सामने से कोई गाड़ी आएगी तो उसको इंडिकेशन मिल जाएगा कि सामने से आप आ रहे हैं। आवाज़ आ रही है या नहीं, I don't know exhaust note की।
और यार ये भी मालूम नहीं है मुझे, क्योंकि आज एक्सटर्नल माइक मैंने इसमें अटैच कर दिया है, और अगर इसमें कुछ ज़्यादा ही विंड ब्लास्ट आ गया, क्योंकि ये काफ़ी सेंसिटिव होते हैं, तो शायद मेरा ये वीडियो ख़राब हो जाएगा आज का, फिर मुझे वॉइस ओवर करनी पड़ेगी। बाकी दिनों में मैंने अभी तक का जब भी बाइक राइड करते टाइम वीडियो बनाया है तो विदाउट एक्सटर्नल माइक मैंने बनाया हुआ है। पहले व्यू देखो, वही वाला व्यू है, वही व्यू है जो मैंने अभी लास्ट वीडियो में दिखाया था आप लोगों को, जिसमें मैंने बताया था कि मैंने Meteor को पिक क्यों किया है। तो अब देखते हैं इस पर थोड़ा गियर मतलब आगे डालते हैं, सेकंड से थर्ड। ये ख़राब रोड आई तो हमने ब्रेक दबाए, फिर से सेकंड, वाह बहुत स्मूथ, आराम से गियर पड़ गया। सेकंड, थर्ड, डाउनहिल आ गया है, एकदम नीचे जा रहा हूँ मैं, बहुत ही बढ़िया। मतलब अब तो मुझे यार इसके हैंडलिंग भी काफ़ी अच्छी लगने लगी है गाइस। जो इसकी हैंडलिंग है ना मोड़ों पे, वो भी मुझे अब काफ़ी बढ़िया लगने लगी है, क्योंकि स्मूथ हो गई है गाड़ी, तो खुद का बिल्कुल भी एफर्ट नहीं लग रहा है। बस आपको हैंडल बार्स इधर इधर करने हैं, बॉडी लीन करनी है तो करो, और गाड़ी जो है मज़े से चलने वाली है। <laughs> मतलब मैंने भी नहीं सोचा था कि इतने सुबह मैं उठ के First Service के बाद का वीडियो बनाने वाला हूँ, क्योंकि नींद नहीं आई, पूरा का पूरा दिमाग इधर ही था बाइक पे, क्योंकि कल ही इसकी सर्विस कराई है मैंने। तो सर्विस के बाद जैसा मैंने आप लोगों को बताया कि मुझे इतना टाइम नहीं मिला राइड करने का, और जो शोरूम है इसका सर्विस सेंटर है घर से सिर्फ एक किलोमीटर दूरी पर था, तो बस थोड़ी देर मैकेनिक ने चलाई, थोड़ा सा मैंने टेस्ट राइड ली और घर पे जाके पार्क कर दी। और अभी जब मैं मॉर्निंग निकला हूँ घर से, तो जैसे मैंने आप लोगों को बताया कि सिर्फ सेकंड गियर में आया हूँ, वो भी काफ़ी स्लो स्पीड पे, तो मतलब मुझे कुछ भी अंदाज़ा नहीं था ये गाड़ी कैसे चलने वाली है। और जितना भी अभी रेस दिया है, थ्रॉटल दिया है, गियर चेंज किए हैं, सब आपके सामने। तो I can say कि आफ्टर First Service काफ़ी इसमें मुझे फ़र्क महसूस हो रहा है। I don't know आपके साथ ये चीज़ मतलब आप लोग रिलेट कर पाएँ या ना कर पाएँ, अगर आपके पास Meteor है और आपको ऐसा एक्सपीरियंस हुआ हो या नहीं, या मे बी मेरी गाड़ी में जब स्टार्टिंग में था तो थोड़ा उतना डिफाइंड ना हो, अब I don't know, लेकिन जो भी मैंने एक्सपीरियंस किया है वो आपको बता रहा हूँ कि after first service performance has improved a lot.
इन वादियों में टकरा चुके हैं हमसे मुसाफिर दिल ना लगा। वाह क्या यार शानदार नज़ारे देखो। अरे अर्ली मॉर्निंग, वाह यार बर्ड्स यहाँ पे तोते उड़ गए, यहाँ पे तो तोते उड़ रहे हैं गाइस। ये देखो नदी सी, वाह। तो बात ये है ना गाइस, मुझे मालूम नहीं आज का ये वीडियो कैसा बना होगा और कैसा लगा आप लोगों को First Service के बाद ये रिव्यू। बाइक चमचमाती हुई एकदम खड़ी है आप लोगों के सामने, मस्त। मतलब यार ये कलर जो बेस कलर है सुपरनोवा टॉप वेरिएंट का कस्टम कलर है, जिसके मैंने थ्री थाउजेंड और पे किए हैं। मे भी आपको कैमरे में इतना सही समझ में ना आए, लेकिन सामने ए वन है क्योंकि इसमें डुअल टोन जो आ जाता है, ऊपर बेज नीचे ब्लैक टैंक में। ये देखिए यहाँ पे से यहाँ तक ब्लैक और इधर beige colour. So this looks amazing guys. तो आज धुलाई हुई गाड़ी चमचमाती हुई अच्छी लग रही है और अभी एक महीना भी इसको नहीं हुआ है, बस इसका एक नंबर प्लेट आ जाए तो फिर मज़ा ही आ जाए। इस वाली रोड पे भी चला लेते हैं जिसमें थोड़ा ट्रैफिक रहता है और थोड़ा वाइड है रोड। वो जो थी नैरो रोड थी उसमें हम ज़्यादा स्पीड नहीं दे पाए क्योंकि टर्न्स काफ़ी आ गए थे। तो थोड़ा सा इसमें भी देख लेंगे हम लोग, छोटा सा शॉर्ट क्लिप थोड़ा इस पर भी देख लें। अगर इसमें हमें डालने को मिला फिफ्थ गियर फोर्थ गियर तो देखते हैं, चलो। और अभी मैंने अभी मैंने माइक जो है वापस से हटा दिया है। वाह यार ये इतना शार्प टर्न था, थर्ड से मुझे सेकंड करना पड़ता था, लेकिन अभी जो है थर्ड में ही काम चल गया। तो ये थोड़ा रोड अच्छी है, चौड़ी है, इस पे देखते हैं फोर्थ गियर अगर हमारा आता है तो। अभी थर्ड गियर है,
अभी फोर्थ डाल दिया है, काफ़ी स्मूथ है।
तो फ्रेंड्स आफ्टर First Service के बाद मैंने जो एक्सपीरियंस किया वो यही है कि जब भी मैं इसको सेकंड गियर से थर्ड, थर्ड से फोर्थ लाता हूँ और या फोर्थ से थर्ड ऐसे नीचे करता हूँ तो बहुत स्मूथ हो गई है। जो मोड़ों पे पहले कभी क्या है, जैसे ये काफ़ी हाइट पे जाना है हमें यहाँ से, ठीक है, इधर इधर क्या है हाइट पे जाना है और टर्न्स भी हैं, तो पहले क्या होता था मुझे गियर डाउन करना पड़ता था और फिर थोड़ा गाड़ी स्लो डाउन होती थी, फिर स्पीड पकड़ती थी। लेकिन अभी अगर मैं थर्ड गियर में हूँ, थोड़ा ब्रेक दबा के मैं निकल जाऊँगा तो आराम से गाड़ी चढ़ रही है। I don't know ये मेरे साथ ही हो रहा है या आपकी बाइक के साथ भी ये हुआ आफ्टर First Service, या शुरू में इसके अंदर कुछ चीज़ें ऐसी रह गई थी जो कि First Service के बाद पूरी हो गई है, वो मैं नहीं बता सकता। लेकिन ये मेरा एक्सपीरियंस रहा इसके साथ में, काफ़ी बढ़िया चली है और मज़ा आ गया, मतलब लव it. <laughs> और इवन जो ये टर्न्स है गाइस, इस पर मैंने क्या देखा कि जब मैं लीन करता हूँ तो काफ़ी मुझे हल्की फील होने लगी है गाड़ी, और <laughs> मालूम नहीं ऐसा क्यों हो रहा है, या तो ये इतनी स्मूथ हो गई है, इसकी परफॉर्मेंस और ज़्यादा बढ़ गई है, तो इस वजह से मुझे जो पहले हो सकता है अपनी बॉडी का जो एफर्ट देना पड़ रहा होगा, अभी वो एकदम ज़ीरो हो गया है, नील हो गया है, तो इस वजह से इसकी राइड काफ़ी अच्छी लगने लगी है। और व्यू बढ़िया है, पीछे तोते उड़ रहे हैं <laughs> सीरियसली तोते उड़ गए वहाँ पे। क्या है, अलग अलग बर्ड्स वॉचिंग के लिए बेस्ट टाइम है। सुबह सुबह मैं निकल गया हूँ इस बाइक की वजह से, नहीं तो मैं नहीं उठने वाला था। अभी दो बजे से मुझे कोडिंग स्टार्ट करनी है और रात को वैसे ही मैं साढ़े बारह बजे तक सोता हूँ अपनी कोडिंग एनालिसिस ये सब ख़त्म करने के बाद। लेकिन फिर भी वीडियो बनाना था, ये व्यू था, ये बाइक थी अपनी, तो आ गए हम। तो आप लोग बताइएगा गाइस, यही बस आज का रिव्यू था, फर्स्ट राइडिंग एक्सपीरियंस आप लोगों से मैंने शेयर किया है। अभी एक वीडियो आएगा जिसमें मैं इसके पेंट के बारे में बताने वाला हूँ, लेमिनेशन, कोटिंग, ये सब के बारे में, उसको ज़रूर देखिएगा, बहुत काम की वीडियो आने वाली है, ठीक है। I hope आप लोगों को वीडियो आज का पसंद आया होगा। कोई भी आप लोगों की क्वेरी है प्लीज़ कमेंट कीजिए, मैं कोशिश करूंगा कि रिप्लाई कर सकूं। और भी गाड़ी के बारे में आप लोगों को कुछ पूछना है तो ज़रूर बताइएगा। और लास्ट वाला वीडियो ज़रूर चेकआउट कीजिए कि मैंने इस गाड़ी को क्यों पिक किया। उससे पहले मैंने बताया था कि नई नई गाड़ी हो तो क्या क्या चीज़ें ध्यान देनी चाहिए, और एक डिलीवरी वाला वीडियो था, उन सबके लिंक्स मैं डिस्क्रिप्शन में दे रहा हूँ। आज के लिए गाइस बस इतना ही, मिलते हैं जल्दी किसी नए व्लॉग में नई बातों के साथ। Till then bye bye, take care.